नमस्कार, कक्षा आठ यूनिट तीन है बहुभुज। इसके लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि बहुभुज होता क्या है। केवल रेखाखंडों से बना सरल बंद वक्र बहुभुज कहलाता है। बहुभुज को इंग्लिश में कहा जाता है पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल। और बच्चों, केवल रेखाखंडों से बना सरल बंद वक्र बहुभुज, ठीक है, बंद यानी क्लोज्ड होना चाहिए, जुड़ी होनी चाहिए सारी भुजाएँ। वक्र बहुभुज यानी कि जो साधारण वक्र बहुभुज है जो कि एक दूसरे को क्रॉस कहीं ना करे, ठीक है। तो ये सभी जो हैं सरल बंद वक्र बहुभुज हैं, ये बहुभुज हैं सभी के सभी। देखिए, यह भी, यह त्रिभुज, यह समांतर चतुर्भुज और इस प्रकार से ये बाकी भी जो हैं ये बहुभुज हैं। अब हम इसके साथ ही बच्चों करते हैं कि भुजाओं की उत्तल बहुभुज में, ये सभी उत्तल बहुभुज हैं। उत्तल बहुभुज कौन से होते हैं? जिनमें एक भुजा के एक ही हो और बाकी सारा बहुभुज हो। जैसे देखिए, यह एक वर्ग है, इस भुजा के सिर्फ इसी तरफ को बाकी बहुभुज है, इधर को नहीं। इस भुजा के लिए सिर्फ नीचे को ही है बाकी बहुभुज, ऊपर को नहीं। ऐसे बहुभुजों को उत्तल बहुभुज कहते हैं। देखिए, यह उत्तल बहुभुज नहीं है क्योंकि इसके इस भुजा के इसी तरफ को भी है बहुभुज और इस तरफ को भी है बहुभुज, इसलिए यह बहुभुज उत्तल बहुभुज नहीं है, उत्तल बहुभुज है इस प्रकार के। तो उत्तल बहुभुजों में भुजाओं की संख्या के हिसाब से, शीर्षों की संख्या के हिसाब से बहुभुजों के नाम हैं। यदि तीन भुजाएं होंगी तो उसे कहा जाएगा त्रिभुज, यदि चार भुजाएं होंगी तो उसे कहा जाएगा चतुर्भुज, यदि पांच भुजाएं होंगी तो उसको कहा जाएगा पंचभुज, यदि छह भुजाएं होंगी तो उसको कहा जाएगा षटभुज, सात भुजाओं वालों को सप्तभुज, आठ भुजाओं वालों को अष्टभुज, ये श षटकोण है आधा, अष्टभुज, नौ भुजाओं वाले को नवभुज, और जिसकी दस भुजाएं होंगी उसे कहा जाएगा दस भुज। दस यानी गिनती और भुज यानी भुजाएं, ठीक है। त्रिभुज, चतुर्भुज, पंचभुज, षटभुज, सप्तभुज, अष्टभुज, नवभुज और दसभुज। इस प्रकार से ये उत्तल बहुभुजों का वर्गीकरण है। आशा करता हूं आपको यह वीडियो अच्छे से समझ आया होगा और इसके पश्चात जो हम एक्सरसाइज करेंगे वो भी आपको अच्छे से समझ आएगी। धन्यवाद।